हेलो फ्रेंज मैं अनिल आज आपको MS Outlook Configuration के बारे में बताऊंगा कैसे MS Outlook Configure करते हैं यह बताऊंगा तो सबसे पहले मैं डिसकस करता हूं कि MS Outlook Configure करने के लिए requirement क्या है सबसे पहले आपको जो requirement है वो क्या है internet connection second valid email id username password username password email id का and second thing is port address of MS port address of pop and SMTP so कुछ यह चीजे हमें चाहिए MS Outlook Configure करने के लिए स्टार्ट करते हैं मैंस Outlook कैसे Configure करते हैं स्टार्ट मेनू पर क्लिक करते हैं all programs office पर क्लिक करते हैं Microsoft Office Outlook 2007 क्लिक किया यहां पर tool option आ रहा है मेनू से select करेंगे tool option account settings पर क्लिक करेंगे email tab पर क्लिक करेंगे नीचे option आ रहा है new new account पर क्लिक करेंगे your name यहां पर आपको नाम देना है जिसका account अकाउंट कंफिगर करने जा रहे हैं यहां पर मैं ideas for victory यह account है email address है ideas for victory at the rate gmail.com पासवर्ड इस जो आपका user account का पासवर्ड है email account का पासवर्ड है वही पासवर्ड आपको यहां पर mention करना है एक बार मैं चेक कर लेता हूं इंटरनेट पे जो address मैं configure कर रहा हूं वो इंटरनेट पे यूज हो पा रहा है या नहीं इसके लिए पहले मैं account से login कर लेता हूं कर लेता हूं यूजर नेम और पासवर्ड कर लेता हूं यूजर नेम और पासवर्ड यूजर काउंट ओपन हो चुका है लागाउट कर देते हैं वापस इमेल मैं मैं आटलूक पे आते हैं यहां पर पासवर्ड में सुन कर रहा हूं नेक्स्ट यहां अगर मैं नेक्स्ट कर देता हूं तो जो जी मेल्स की सेटिंग से पॉप और SMTP वो अटोमेटिकली डाउनलोड हो जाएंगी पर मुझे क्या करना है यह सेटिंग्स को मैनुवल कॉन्फिगर करना है इसके लिए आप मैनुवल कॉन्फिगर सर्वर सेटिंग्स और अडिशनल सर्वर टाइप्स पे क्लिक करेंगे यहां पर चूज इमेल सर्विस, इंटरनेट इमेल, Microsoft Exchange, Other यहां पर मैं आउटलुक को डाइकली इमेल से, इंटरनेट इमेल से कनेक्ट कर रहा हूं इसलिए मुझे अगर मैं एक्सचेंज पर कॉन्फिगर करता है तो इसके लिए एक्सचेंज सेलेक्ट करते हैं अभी मैं इंटरनेट इमेल एड्रेस यूज कर रहा हूं इसलिए मैं इमेल सेलेक्ट करूंगा नेक्स्ट करता हूं यहां पर इंकमिंग मेल सर्वर, इंकमिंग पॉप.gmail.com है आटगोईग इस सम्टीप.gmail.com यूजरनेम आइडियासफर विक्टरी यह वही यूजरनेम है जो हमारा इमेल एड्रेस है अब देख सकते हैं आइडियासफर विक्टरी एड जीमेल.com यहा करते हैं बाकी के portion को domain name कहते है at the rate separator का काम करता है तो at the rate के पहले वाला जितना option होता है वो username होता है वो यहां पर डालेंगे password email account का mention करेंगे then यहां more setting option आ रहा है यह more setting option पर click करेंगे out going servers click करेंगे यहां my out going server SMTP requires authentication my इस पर टिक करेंगे then use same setting as my incoming mail server जो मैंने यहां पर email account की information दी है और यहां पर जो settings होंगी वो मैं चाहता हूं जो incoming के लिए यूज हो रही महीं इसके लिए यूज हो इससे क्या होगा फायदा होगा कि मुझे manually यहां पर बारवर्ड डालना नहीं पड़ेगा हां उस case में आप इसमें डाल सकते हैं अगर आपका SMTP authentication अलग है और incoming authentication अलग है तो उस case में आप इसको use करेंगे logon using this अगर same है तो यह use करेंगे यहां पर the server requires an encryption connection SSL actually जो Gmail server है वो secure connection use करता है जब भी हम Gmail पर login करते हैं तो देखा होगा हमारा Gmail account SSL के तुरू login होता है STTPS so करता है web browser में इसलिए हम यहां पर 995 यह Gmail का account Gmail का port address है इसको tick करने पर आएगा then outgoing server SMTP by default जो port number है SMTP का वो 25 होता है Gmail जो use करता है secure port address वो है 465 यहां Gmail जो use करता है TLS और SSL दोनों use करता है दोनों encryption method आप कोई भी कर सकते हैं नीचो option दिया हुए delivery leave a message leave a copy of message on the server आप tick करेंगे तो एक copy वहां रहेगी बाकी copy आपके system पर आएगी वैसे इसको tick करने की जरुरुत नहीं है कि ओके प्रेस करेंगे यहां पर require logon using secured password authentication आप इसको tick कर सकते हैं जिससे की encryption होगा जब भी पासफ़र शेर होगा server पर तो required logon using secure password authentication टेस्ट अकाउंट करते हैं settings complete हो चुकी है एक बाद टेस्ट अकाउंट करते हैं account checking हो रही है progress है in progress completed यानि कि जो pop की settings मैंने दी है वो complete हो चुकी है कोई error नहीं आया send test email दोनों यानि SMTP और अप दोनों settings हमारी configure हो चुकी है और वो complete है without error close करते हैं next click करते हैं finish करते हैं close पर click करते हैं यहां पर आप send receive option आ रहे हैं इस tab पर click करेंगे जैसे आप send receive tab पर click करेंगे so आप देखेंगे कि यहां पर mails आना start हो जाएंगी यह error RSS feed से related है 5 emails थी हैं हमारे account में तो 5 emails यहां पर download हो गई यह unread messages जो है वो RSS feed है news feed है inbox में जाएंगे तो यह अब check कर सकते हैं एक बार हम check कर लेते हैं यह भी check कर लेते हैं कि mails जा रही है या नहीं जा रही है click करेंगे new पे to में जिस बंदे को mail भेजना है उसका Gmail account देंगे CC में कुछ नहीं रखते है test mail subject में दिया dear user this is an this is a test mail for outgoing server regards ideas for victory message type करने के बाद send करेंगे जैसे send पे क्लिक करते हैं message तुरंद outbox में जाता है सीधे send नहीं होते है outbox में जाता है send होने के बाद जब send हो जाता है तो send items में दिखाता है अगर आपका message outbox से send items में आता है इसका मतलब आपकी mail जा चुकी है एक बार मैं चेक कर लेता हूं अपने account से login करके आपका आप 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 यस इदेखियो टेस्मेल आगिया है मैं इदर से compose करता हूं या मैं उसी mail को reply कर देता हूं इंबॉक्स पर क्लिक किया mail open किया reply send send receive पर क्लिक करेंगे okay new mail so इस तरीक से आप देख सकते हैं कि mail मेरे MS Outlook से send भी हो रहा है और mail receive भी हो रहा है so यह था configuration of MS Outlook इसके लावा इस MS Outlook में आप देख सकते हैं कि mail है calendar है यहां से आप calendar use कर सकते हैं contact इस email client में आप contact address card business card details of the card phone list सारी settings आप यहां से सारे users को क्या कर सकते हैं सारे users की details यहां पर store कर सकते हैं task जो आपको to do task है to do list है यहां से आप जो काम करना चाहते हैं आप देख सकते हैं वो list आप create भी कर सकते हैं यहां से notes बना सकते हैं new notes पे click करेंगे यहां से जो आपको करना है वो task दे सकते हैं बाकि next topic में हम इसकी details जानेंगे और backup भी जानेंगे कैसे पूरी email client का backup जैसे कि inbox में आप देख रहे हैं कि इतनी सारी mails हैं इन mails को backup लेना है ताकि in future अगर कभी भी कोई mail crash होती है तो वो mail में वापस उस backup से ला सकूं सो यह configuration थी मैं हम इस outlook की thank you for visiting my blog